पीएम मोदी ने चार उंगली दिखाकर PM KisanSammanNidhi योजना के अंतर्गत चार हजार रुपये की उन्नीसवीं किस्त की ऑफिशियल घोषणा कर दिया है। किसानों के बैंक खाते में सीधे चार हजार रुपये जारी होने वाली है। छोटा सा ही काम आपको करना है। डायरेक्ट पीएम मोदी का लाइव संबोधन भी इस वीडियो में बताने दिखाने वाले हैं, जिसमें पीएम मोदी क्या बोल रहे हैं, कैसे चार उंगली दिखाकर जो चार हजार रुपये की उन्नीसवीं किस्त जारी करेंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मिलेगा। आप बस खाली सबका वीडियो देखते हैं जिसमें बोला जाता है कि चार हज़ार पीएम मोदी भेज रहे हैं चार, लेकिन क्यों भेज रहे हैं, क्या करना होगा, किन किसानों को भेज रहे हैं, ये वाला वीडियो जो है आपको समझ नहीं रहा है, इसलिए ही आपको आपके बैंक खाते में ये राशि नहीं आ रहा है। इसी वीडियो में दिखाने वाले हैं कि पीएम मोदी क्लियरली बोल रहा है कि मैंने भेज दिया किसानों के बैंक खाते में चार हज़ार रुपये की उन्नीसवीं किस्त। अब यहाँ पे पीएम मोदी ने भेज तो दिया, लेकिन पीएम मोदी ने उसके बाद क्या कहा वो कोई नहीं दिखाता है। सभी मीडिया वाले चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं कि किसानों के बैंक खाते में चार हज़ार रुपये की उन्नीसवीं किस्त आ गई है। चलिए मीडिया रिपोर्ट दिखाते हैं क्या बोल। जैसा कि आप देख सकते हैं कि बड़े बड़े न्यूज़ चैनल क्लियरली बोल रहे हैं कि गुड न्यूज़, किसानों के बैंक खाते में चार हज़ार रुपये आएंगे। अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस जाने। उन्नीसवीं इंस्टॉलमेंट किसान फटाफट कर ले ये काम, पैसा आज आने वाली है, ठीक है। यहाँ पे चलिए हम क्लिक करके आपको दिखा रहे हैं डायरेक्ट। यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि गुड न्यूज़, किसानों के बैंक खाते में चार हज़ार रुपये आने वाले हैं, फटाफट यह काम कर लें, या फिर आपको अप्लाई क्या करना होगा, पूरी प्रक्रिया जो है मीडिया वाले खुद ही चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं, लेकिन आप उसको समझ नहीं रहे हैं तो कैसे ही आपको बैंक खाते में ये राशि आएगी, खुद सोचिए। चलिए आखिर पीएम मोदी क्या बोल रहे हैं, किन किसानों को मिलेगा, कैसे मिलेगा, पूरी प्रक्रिया आपको समझना होगा। आपको बता दें दोस्तों कि PM KisanSammanNidhi योजना के अंतर्गत मोदी सरकार किसानों के बैंक खाते में दो दो हज़ार रुपये करके हर चार महीने पे किस्त जारी करती है। पिछली बार पाँच अक्टूबर को पाँच अक्टूबर को दो हज़ार रुपये की किस्त जारी की थी। अब किसान उन्नीसवीं किस्त की इंतज़ार कर रहे हैं, ठीक है। अठारहवीं किस्त जो कि पाँच अक्टूबर को किसानों के बैंक खाते में मिला था, अब किसान उन्नीसवीं किस्त का इंतज़ार कर रहे हैं। और ये उन्नीसवीं किस्त कब आएगी वो भी हम आपको बताएंगे। पीएम मोदी ने अलग से चार हज़ार रुपये भेजा है वो भी हम आपको बताएंगे। साथ में खाद के लिए भी पाँच हज़ार रुपये भेजा है वो भी हम आपको बताएंगे। आपको बता दें कि खाद के लिए हमेशा से किसानों के बैंक खाते में ये राशि आती आ, आ रही है, लेकिन वही है कि कोई समझ नहीं रहा है। Direct beneficiary transfer government of India के पोर्टल से हर बार जो है खाद के लिए किसानों के बैंक खाते में राशि जारी होती है, लेकिन कोई भी इस चीज़ को नहीं समझ रहा है कि कैसे मिलेगा, और ना कोई बताता है, किसी को क्या मतलब है। आप सिर्फ दो हज़ार रुपये ही पाते हैं, लेकिन हर चार महीने पे चार हर चार महीने पे पाँच हज़ार रुपये खाद के लिए अलग से मिलता है। किसान सेलेक्ट कीजिए, आप किसान हैं, किसान सीधा सेलेक्ट करना होगा। अब यहाँ पे क्लियरली जैसा कि देख सकते हैं कि मोदी सरकार के द्वारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पोर्टल है ये, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस पोर्टल पे आप देख सकते हैं कि सरकार के द्वारा टोटल आठ योजना चलाई जा रही है किसानों के लिए। जैसा कि आपको हो गया प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, प्रधानमंत्री आपदा योजना। आपदा का मतलब बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, जिससे फसल बर्बाद हो गया, बाढ़ आ गया, तूफान आ गया, इस वजह से इसके लिए भी सरकार ने एक अलग से योजना चलाई है।
सब मिशन एग्रीकल्चर फर्टिलाइजर, यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि फर्टिलाइजर सब्सिडी स्कीम देख सकते हैं जैसा कि। अब यहाँ पे आपको शायद फर्टिलाइज़र का क्या मतलब होता है शायद आपको नहीं पता, तो हम डायरेक्ट गूगल में सर्च करके दिखाते हैं। इसके लिए हम सिंपली जो है इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं और डायरेक्ट हम आपको गूगल में पे इसको जो है यहाँ पे डायरेक्ट हम कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और इसका हिंदी वर्जन क्या, हिंदी में क्या होता है इसको हम आपको समझा रहे हैं, क्योंकि शायद आपको ये लग रहा होगा कि आपको शायद इंग्लिश के बारे में जानकारी नहीं है और हम ऐसे ही आपको बुड़बक बना रहे हैं, ठीक है। हम चलिए इसको कॉपी कर लिए हैं और डायरेक्ट जो है फर्टिलाइज़र का क्या मतलब होता है वो हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे जो है जी डबल ओ, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हम डायरेक्ट जो है लाइव दिखा रहे हैं, ठीक है, डायरेक्ट लाइव करके दिखा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हिंदी, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने इंग्लिश सेलेक्ट किया, कर लेता हूँ इंग्लिश, और यहाँ पे हिंदी, ठीक है। अब यहाँ पे मैं पेस्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए फर्टिलाइज़र का मतलब होता है उर्वरक सब्सिडी योजना। उर्वर, उप, उर्वरक जो होता है वो खाद को बोला जाता है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, कि सब्सिडी योजना, ठीक है, ये जो खाद की जो सब्सिडी होती है। अब यहाँ पे मैं आपको इसको भी कॉपी करके दिखा देता हूँ कि इसका क्या मतलब होता है, ठीक है। यहाँ पे चलिए, यहाँ पे मैं कॉपी कर लेता हूँ, मैं एक एक डिटेल्स दिखा रहा हूँ। ये स्कीम जो है ये खाद की ही स्कीम है जिसको उर्वरक बोला जाता है, ठीक है, किसानों के दाम पे जो है कमाई जाने वाली, ठीक है। यहाँ पे देखिए उर्वरक सब्सिडी का मुख्य उद्देश्य है कि खाद के लिए उर्वरक किया जाए। यहाँ पे देखिए हर जगह जो है आप देख सकते हैं कि उर्वरक का मतलब जो है वो खाद ही होता है। यहाँ पे भी देख सकते हैं क्लियरली लिखा है कि वित्तीय वर्ष उर्वरक की सब्सिडी। नीचे देख सकते हैं यूरिया सब्सिडी योजना के तहत किसानों को वैधिक रूप से अनुसूचित अधिकतम मूल्य रकम के तहत जो है ये राशि दी जाती है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे मैं लास्ट लास्ट तक हम आपको इसके बारे में डिटेल के साथ जो है जैसा कि सकते हैं देख सकते हैं कि इसी को बोला जाता है। यहाँ पे भी देख सकते हैं कि डीएपी खाद पर सब्सिडी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूरा लास्ट तक हमने आपको समझाया कि ये आखिर माजरा क्या होता है, क्या यही चीज़ है कि फर्टिलाइज़र यानी कि खाद स्कीम्स, यानी कि इस स्कीम के तहत जो है किसानों को पाँच हज़ार रुपये सरकार हर चार महीने पे देता है। जहाँ पर आपको सिर्फ दो हज़ार रुपये मिलता है, वहाँ पे जो किसान खाद के लिए आवेदन किया उनको पाँच हज़ार रुपये खाद बीज के लिए अलग से मिलता है। तो कहाँ घूम रहे हैं आप, काहे नहीं लाभ ले रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे चलिए, ये मैटर तो आप समझ गए।
ये कैसे लाभ मिलेगा, क्या क्या करना होगा, इसके बारे में हम आपको अगले वीडियो में समझाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आखिर किसानों के बैंक खाते में चार हज़ार रुपये की 19वीं किस्त कब जारी होगी, यहाँ पे ये भी समझ लीजिए कि खाद के लिए कोई भी आपको सही जानकारी नहीं देगा, जितना भी वीडियो देखिएगा सब झूठा सलाह रहता है, ठीक है ना, सच्चाई कोई बतेबे नहीं करता है। अब यहाँ पे हम आपको बताते हैं कि किसानों के बैंक खाते में 19वीं किस्त कब मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए P M Kisan G O V dot in Google पे हम सर्च करते हैं। अब यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि अठारहवीं किस्त, ठीक है, अठारहवीं किस्त जो है, यहाँ पे देखिए अठारहवीं किस्त जो है, यहाँ पे देखिए अठारहवीं किस्त पाँच अक्टूबर को मिला था। तो पहला महीना, दूसरा महीना, तीसरा महीना, चौथा महीना, हर चार महीने पर राशि मिलता है। तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है, और ये जनवरी, तो एक जनवरी के मौके पर किसानों के बैंक खाते में ये राशि मिलेगी, ठीक है। आप समझिए इस बात को, क्योंकि एक जनवरी को ही ये चार महीना कंप्लीट होता है। लेकिन मोदी सरकार है उससे पहले भी भेज सकती है। अब पीएम मोदी ने कहा था कि चार हज़ार रुपये किसानों को भेजेंगे, तो उससे पहले किसी भी दिन जारी कर सकती है। और ये जो चार हज़ार रुपये आपको मिलेगा ना, इसमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आपको दो हज़ार रुपये मिल रहा है ना, उसी के साथ जिन किसानों को दो हज़ार रुपये मिला उन्हीं किसानों को चार हज़ार रुपये भी मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। आपका क्या सलाह सुझाव है नीचे कमेंट में बत-, जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगले वीडियो में खाद के बारे में डिटेल के साथ बताएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगला वीडियो का इंतजार कीजिए। जय हिंद, जय भारत।